भदोही से निहाल अलीब यूरो चीफ की खास रिपोर्ट भदोही कुलिस की बड़ी कार्यवाही 21 लाग रूपे के 121 कुए भूवे विब्लिन कम्पनियों के मल्टी मीडिया मोबाइल पोन किया बरामत डॉक्तर मीनाक्षी का त्यायन पुलिस अधीक शकभदोही द्वारा जनसुनवाई के माध्यम से प्राप्त हुए गिरे मोबाइलों से संबंदिक प्रार्थना पत्रों का संग्यान लेते हुए एसोजी स्वाट सविलांस की टीम को गुमशुदा मोबाइलों की बरामतगी हे तु निर्देशित किया गया मोबाइल फोन की बरामतगी हे तु गर्थित पुलिस टीमों द्वारा अथक प्रयास से विभिन कमपनियों के कुल 121 मल्टी मीडिया मोबाइल कीमती लगभग 21 लाख रूपे बरामत करने में महत्वपून सफलता प्राप्त हुई है आज दिनाग 6 सितंबर 2024 को पुलिस अधीक शक भदोही व अपर पुलिस अधीक शक द्वारा पुलिस लाइंग ज्यानपुर सभागार तक्ष में बरामदर शुदा मोबाइलों को उनके वास्तविक स्वामियों को सुपोर्ट किया गया पूर्वे दिनाग 29 अगस्त 2023 को 101 मल्टी मीडिया मोबाइल अनुमानित कीमत 17 लाग रुपे दिनाग 31 दिसंबर 2023 को 152 अधद मल्टी मीडिया मोबाइल सेट कीमती करीब 25 लाग रुपे व दिनाग 26 अपरेल 2024 को 101 मल्टी मीडिया मोबाइल अनुमानित कीमत 18 लाग रुपे स पहित कुल 354 मोबाइल फोन कीमती करीच 60 लाग बरामत कर वास्तविक स्वामियों को सुपोर्ट किया गया है। कुल बरामत गी, 121 अदद विबिन कमपनियों के मल्टी मीडिया मोबाइल से कीमती लगभग 21 लाग रूपे। प्राप प्रार्थना पत्र के आवेदकों द्वारा अपार प्रसन्नता व्यक्त करते हुए पुलिस अधीक्षक भदोही वक्राइम ब्रांच भदोही की टीम को धन्यवार प्रकत करते हुए भूरी भूरी प्रशंसा की गई। कांस्टेबल मनू सिंग, कांस्टेबल दीपक यादव, कांस्टेबल सुनील पाल, कांस्टेबल सुनील कन्नोजिया, कांस्टेबल गोपाल खरवार्व, कांस्टेबल प्रत्युष पार्थक स्वाटींग जन्पत भदोही शामिल रहे। इसको मैंने एक डेडिकेटेट टीम से इन मोबाइल के लगतार सर्विलांस को करवाया है और आज के दिन जो है 121 मोबाइल जिसकी बजार कीमत लगता है इकीस लाग हो गए इसको इनके ओनर्स को दिया जा रहा है और पूरू में भी मेरे द्वारा इभिन मौपों पे भारी संख्या में इस तरह की मोबाइल जैसे कभी पहरे मैंने 150 मोबाइल, 152 मोबाइल, कभी 110 मोबाइल इस तरह से मोबाइल से इनके ओनर्स को दिया गया है